तो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite English learning channel scholar English पर। मेरा नाम है Dipika Kumavat और मैं इस चैनल पर वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए english सब्जेक्ट टीच करती हूँ। तो बेसिकली आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं the Hindu editorial का vocab एनालिसिस। आशा करती हूँ कि आप इन सेशंस के साथ रेगुलरली जुड़ रहे हैं और इनका बेनिफिट भी उठा रहे हैं, क्योंकि इन सेशंस का मकसद है आपकी vocab पावर को और ज़्यादा इन्हेंस करना। और ये जो vocab सेशंस है ये बैंक, एसएससी, रेलवे, यूपीएससी या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए इक्वली बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए और ज़्यादा देर ना करते हुए बढ़ते हैं हमारे vocab शो की तरफ और जानेंगे कि आज का हमारा सबसे पहला वर्ड कौन सा है। तो हमारा सबसे पहला वर्ड है डमिट। डमिट का मतलब होता है त्यागना, किसी ऑफिस या पोजीशन से रिज़ाइन करना, उसे हम कहेंगे डमिट। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है रिज़ाइन या फिर लीव, यानी कि त्यागना या फिर छोड़ना। एग्जाम्पल इसका है she is going to demit her job, यानी कि वो अपनी जॉब से जो है वो रिज़ाइन करने जा रही है, अपनी जॉब को छोड़ने जा रही है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो डमिट इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। Then इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। Then इसके बाद हमारा अगला वर्ड है डिप। डिप का मतलब होता है गिरावट या कम होना, और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है डिक्रीज या फिर डिक्लाइन, यानी कि कमतरता होना, कम होना कोई चीज़ का। For example, there has been a dip in her business, यानी कि उसके कारोबार में गिरावट आ गई। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो डिप इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानते हैं कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है आउट नंबर। आउट नंबर का मतलब होता है अधिक होना, कोई चीज़ की संख्या में अधिकता होना, कोई चीज़ ज़्यादा होना मात्रा में या फिर संख्या में, उसे हम कहेंगे आउट नंबर। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है सरपैस या फिर एक्सीड, यानी कि ज़्यादा होना, ज़्यादती होना। For example, the stars in the Milky Way galaxy are out number, यानी कि मिल्की वे गैलेक्सी में जो स्टार्स की संख्या है वो बहुत ज़्यादा है, बहुत अधिक है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो आउट नंबर इस वर्ब का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानते हैं कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। Then इसके बाद हमारा अगला वर्ड है वैलेडिक्टरी। वैलेडिक्टरी का मतलब होता है विदाई, और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है फेयरवेल या फिर पार्टिंग, यानी कि विदाई लेना। For example, the valedictory notes was exchange between the friends, यानी कि मित्रों के बीच विदाई को लेकर नोट्स का आदान प्रदान हुआ। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो वैलेडिक्टरी इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है।
Then इसके बाद हमारा अगला वर्ड है रैवेज। रैवेज का मतलब होता है नाश या फिर तबाह करना, और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है डैमेज या फिर रुइन, यानी कि नाश करना, तबाह करना, बर्बाद करना। For example, the sudden flood left the village crop ravage, यानी कि अचानक आई बाढ़ ने गांव की फसलों को तबाह कर दिया था। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो रैवेज इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ। Then इसके बाद हमारा अगला वर्ड है guarded with an iron fist. Guarded with an iron fist का मतलब होता है नियंत्रण रखना, लोगों के एक समूह को नियंत्रित करना, उनके द्वारा किए जाने वाले हर काम पर नज़र रखना, उसे हम कहेंगे guarded with an iron fist. और ये एक ईडियम है। सिनोनिम इसका होता है डोमिनेट या फिर कंट्रोल, यानी कि किसी को जो है वो कंट्रोल करना या फिर किसी पर नियंत्रण रखना। For example, the chocolate company was guarded with an iron fist, यानी कि जो चॉकलेट कंपनी है उसको पूरी तरह से नियंत्रित किया गया था, उस पर नियंत्रण रखा गया था। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो guarded with an iron fist इस ईडियम का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। Then इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। Then इसके बाद हमारा अगला वर्ड है जॉसल। जॉसल का मतलब होता है संघर्ष या फिर टकराव, और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है स्ट्रगल या फिर कम्पीट, यानी कि, अ, झगड़ा करना, संघर्ष करना। For example, there is always a jostle among the family members, यानी कि परिवार के सदस्यों के बीच हमेशा संघर्ष होते रहता था। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो जॉसल इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानते हैं कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। Then इसके बाद हमारा अगला वर्ड है अनॉइंट। अनॉइंट का मतलब होता है नियुक्त करना, और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है अपॉइंट, यानी कि नियुक्त करना। For example, the institute anoint the new professor, यानी कि इंस्टीट्यूट ने जो है वो नए प्रोफेसर को अपॉइंट किया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो अनॉइंट इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then चलिए इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानते हैं कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है डायल इन। डायल इन का मतलब होता है लगन, यानी कोई काम में जो है वो इंटरेस्ट दिखाना, पूरी लगन के साथ करना, उसे हम कहेंगे डायल इन। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है अटेंटिव या फिर कॉन्सेंट्रेटेड, यानी कि ध्यान लगाकर कोई काम करना या फिर लगन के साथ करना, एकदम, अ, फोकस होकर कोई काम करना, उसे हम कहेंगे, अ, अटेंटिव या फिर concentrated. For example, she seems dial in whenever I take a English lesson, यानी कि मैं जब भी english पढ़ाता हूँ तो वो पूरी तरह से केंद्रित दिखती है, यानी कि कॉन्सेंट्रेटेड दिखती है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो डायल इन इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे।
देन इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे आज के हमारे लास्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि आज का हमारा लास्ट वर्ड कौन सा है। तो हमारा लास्ट वर्ड है नोज़ डाइव। नोज़ डाइव का मतलब होता है तेज़ी से गिरावट आना कोई चीज़ में, उसे हम कहेंगे नोज़ डाइव। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है ड्रॉप, यानी कि गिरावट आ जाना। For example, the consumption of cold drinks was nose dive, यानी कि कोल्ड ड्रिंक्स के सेवन में अचानक से गिरावट आ गई। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो नोज़ डाइव इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो do like this video, subscribe the channel and share as much as you can. और अगर आपने इससे पहले वाला सेशन नहीं देखा है तो आप यहाँ पर क्लिक करके वो वाला सेशन भी देख सकते हैं। Till then keep learning. Thank you.